कि अपने लोग एग्री कर रहे हूं चाइट में एग्री लिखते जाना जो डेसेग्री कर रहे हो आप पॉइंट रहे जाना कि एपरिल फूल नहीं है मैं सीरेस हूं सीरेस बात कर रहा हूं है तो अब कुल मिलाके बात यह है कि बहुत दिनों से बहुत लोग बोल रहते कि आप लोग चुप क्यों रहते हो जवाब क्यों नहे जैते किसी को कि तो भाई ऐसा है कि अगर कोई लाइफ ट्रीम पे आके कोई एक लीट इस थे बाते कर रहा है कि किसी लड़की को यूनो फैन बेस इसलिए कि वो अच्छी दिखती है और ठरकी लोगों की इंडिया में कमी नहीं है तो दो मिल्लिन ठरकी लोग तो होंगे नहीं और है तो अच्छी बात है एंड आप अपने और के लोगों से यूनो आज 2022 चल रहा है और आप 2001 में भी ऐसी बाते नहीं होती थी कि कोई आके लड़कियों को इस तरह की लैंग्वेज में यूनो बात करेंगी भाई अच्छा यह मेरा भी जैसे किसी भाईया का पर्सनल ओपीनियन है तो मेरा भी पर्सनल ओपीनियन है हाला कि मेरा लेवल नहीं है कि मैं जवाब दूँ बट सिंस पायल इस अन इंटिग्रल पार्ट अफ एसे टुल और जिसकी वज़े से उसको रैत जेलना पड़ा तो आइल आफ टू कम अप एंट स्पीक अप फर हर तो सीधी सी बात है भाई अब हों इस इसाबसे तो उस्पॉर्ट्स अतलीट आपके हिस इस्पॉर्ट्स टैलेंट तुम मुष् entrepreneurs लोगो यह बात बात पर सिर्फ सब्सक्राइबर्स गिनाना है टैलेंट पड़ा है यह पड़ा है फलाना पड़ा है ंटलेन तो पड़ा है इंडिया में कोई टैलेंट की कमी नहीं है बट जनता जिसको प्यार करेगी उसको तो रोप नहीं सकते न अब ऐसे भी अब हम में तो कोई कॉलिटी है नी आप लोग बड़े शायद बोल दोगे कि मॉटल है एक्स वैजड है हां तो है मॉटल है उसका सपोर्ट है बट हम आके लाइफ स्ट्रीम पे आके ओडियन्स के आगे कुछ भी टट्टी करेंगे तो ओडियन्स जादा दिन तो प्यार करेंगी ने हमको अब बीस लाग लोग तो ठरकी होते नहीं और कल को भगवान ना करे कोई जिन भी आपने गेमर का नाम लिया उनके सब्सक्राइबर एक मिलियन हो जाते है भगवान करे हो जाए हंडेड के हो जाते है तो क्या वो हंडेड के टू हंडेड के लोग ठरकी है मतलब कुछ भी कोई बोल रहा है तो तुम लोग इतना उसका बतंगण बना रहे हो कुछ को भी कोई बेस्लेस बात कोई सब्सक्राइबर की काउंट किनवाना शुरू कर देते है कोई achievement गिनवाना शुरू कर देते हैं मैं सीधी सी बात जानता हूँ आप SATOL के hater भी होंगे बट एक बार ही आपके घर में अगर कोई female है ना उनको वीडियो दिखाना उनका opinion दिखाना और पूछना how much that female आपकी mother, sister, girlfriend किसी को भी दिखाना है ये opinion कि ये एक individual का 2022 में opinion है लड़कियों के बारे में एक particular लड़की के बारे में जो grow कर चुगी और आप पूछना आपके घर में आप हमनों को नफरत करते हों करो कोई चलेगा ऐस एस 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 एटियो लग चलेगा पड़ एक बार है अपनी कि मम्मी सिस्टर किसी को दिखाना और उनका opinion लेला कि मम्मी या मेरी भेन या आपकी girlfriend उससे पूछना कि how true is this guy ठीक है एंड मुझे समझ में नहीं आ रहा कि बहुत सारे matters में तो मैं बोलता ही नहीं हूँ आप लोग जो बोलते हों कि सब को चुप क्यों करकते हो यह क्यों करकते हो तो मैं तो अब आप लोग को एक बात समझाता हूँ यह e-sports है ना e-sports e-sports बहुत छोटे टाइम के लिए shift मारता रहता है मैं 2018 से इस लाइन में हूँ मैंने ऐसे ऐसे लोग देखे हैं जाए मॉटल हो चाहे रेगल टॉस हो चाहे स्काउट हो चाहे वाइपर हो मनदब एक टाइम था रेगल वाइपर के लिए 50,000 वाचिंग का कॉमन थी मॉटल के लिए 2,000,000 कॉमन थी यह e-sports के थोड़े थोड़े दिन में नए नए लोग आते जाते और नए नए लोग स्टार बनते जाते जैसे अभी अपकमिंग स्टार फेसे आप देख रहे हो आगे आ रहे है एक सो से सैंसी यह स्नैक्स है ना एस जी से समराज है बहुत लोग है जो बहुत सारे स्ट्रीमर्स अब आने शुरू हो गए जो e-sports अथलीट भी है और अच्छा कर रहे है अच्छा कर रहे है MVP रेगुलर बन रहे है उनकी टीम रेगुलर टॉप पे आ रही है तो हर किसी का ना एक टाइम आता जाता है आता रहती है जो आपने कंटेंट दिया है उस दुरान जो आपने आज स्काउट का पीछा नहीं छोड़ती ना दो साल पुनानी कॉंट्रवर्सी तो पीपल आ नोट रिलाइज इस कि वो आज जो हग रहे हैं आके इंटरनेट पे क्योंकि फ्री इंटरनेट है फ्री स्पीच है डेमोक्राटिक कंट्री है तो कुछ भी हग रहे हैं हगने के उपर तो कोई मना करेगा नी आप जो लोग आके जो भी हग रहे हैं ना इंटरनेट पे उनको यह निरलाइज हो रहा है दो साल बाद या एक साल बाद वो चीज़ें उनके अगेंस्ट कितनी बुरी जाने वाद प्रूप मैं प्रूप यहा है